हेलो फ्रेंड, मैं भावी, आप सभी का अपने ही चैनल Bhawee yash में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि चेहरे में काले तिल, ब्राउन तिल या काले दाग धब्बे हो तो उनको कैसे दूर कर सकते हैं। वैसे तो हर कोई चाहता है उनका चेहरा बेदाग और सुंदर नजर आए। ऐसे में चेहरे में इतने सारे तिल हो तो चेहरे की सुंदरता को बिगाड़ देता है। अगर चेहरे में एक आध तिल हो तो सुंदरता को बढ़ा भी देता है, लेकिन चेहरे में बहुत सारे तिल हो जाए तो चेहरे की सुंदरता को कम कर देता है। तो ऐसे में इनको दूर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप लोग भी चाह चाहते हो कि चेहरा बेदाग और सुंदर नज़र आए तो इसके लिए वीडियो पूरी देखें। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक कर देना। फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो फ्रेंड, आप लोगों को करना क्या है, बहुत ही आसान घरेलू उपाय मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ। दो घरेलू उपाय मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। जो भी आप लोगों को अच्छा लगे उसे आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो करना क्या है, सबसे पहले हम बात करते हैं लहसुन। आप लोगों को लेना है लहसुन। लहसुन बहुत ही ज़्यादा कार कारगर रहता है। तिल मुहासे, काले तिल हो, ब्राउन तिल हो, किसी भी तरी तरीके के चेहरे में दाग धब्बे हो, उनको रिमूव करने में ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो आप लोगों को इस तरीके से लहसुन लेनी है, उनके छिलकों को निकाल लेना है। छिलकों को निकालने के बाद क्या करना है वो मैं आप लोगों को आगे बताते चलूँगी, लेकिन इससे पहले एक चीज़ मैं आप लोगों को और बता देती हूँ। चेहरे के काले तिल, दाग धब्बे क्यों हो जाते हैं, जैसे कि तिल क्यों हो जाते हैं, अधिक सनलाइट में जाने की वजह से भी चेहरे की तिल बढ़ जाते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, जब भी आप धूप में निकलें तो अच्छी सी किसी कंपनी का जो आपके चेहरे को सूट करता हो उस उस सनस्क्रीन सनस्क्रीन को अपने चेहरे में एक बार ज़रूर अप्लाई करके बाहर तभी निकलें। उसके बाद लहसुन की कली को इस तरीके से छिलकों को निकालने के बाद आप लोगों को कद्दूकस लेना है। इस बारीक साइड से आप लोगों को इस तरीके से कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस करने के बाद उसके बाद जितना भी इसका निकलेगा, मतलब लहसुन का, इस तरीके से गाढ़ा सा इसका पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के बाद क्या करना है, आपको थोड़ा सा ही क्वांटिटी में लेना है। जिस एरिया में आपके बहुत ज़्यादा ब्राउन तिल या काले तिल या काले धब्बे पड़ गए हैं चेहरे में, उस एरिया में अप्लाई करना है। लेकिन कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में भी जानकारी लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए वीडियो आप लोग इन तक देखना तो ही आप लोगों को समझ में आ पाएगा। तो मैंने दो लहसुन की कली ली है, यहाँ पे ज़्यादा नहीं ली है, उसको अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे एक कॉटन की हैंकी ली, उसकी मदद से मैं इस तरीके से इसका जितना भी जूस निकलेगा मैं एक बाउल में ऐड करते जा रही हूँ, आप लोग की जैसे देख सकते हैं। तो जैसे कि मैं बात कर रही थी, जब भी आप बाहर निकलें तो अच्छे से किसी अच्छी सी कंपनी का जो आपके चेहरे में सूट करता हो उस एक बार आप लोग सनस्क्रीन को ज़रूर इस्तेमाल करके ही घर से बाहर निकलें। और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए, क्योंकि तिल मुहासे ज़्यादातर सनलाइट के संपर्क में आने के कारण से ही होते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने इतनी क्वांटिटी में इसका जूस जो है लहसुन का निकाल लिया है। तो कैसे इसको अप्लाई करना है इस बारे में मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, चेहरे को अच्छे से साफ कर कर लेना है। ये काम आपको रात में ही करना है करना है सॉरी। <laughs> तो मैं आप लोगों को यहाँ पे दो उपाय बताऊंगी। सबसे पहले लहसुन का बता रही हूँ, ध्यान से सुनना और देखना। अप्लाई करेंगे ना, मैं बता रही हूँ एक महीने के अंदर अंदर ही सारे तिल, काले तिल मुहासे एकदम रिमूव हो जाएंगे, चेहरे पे बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, एक कॉटन की मदद से जो हमने पेस्ट तैयार किया है, जो इसका जूस लहसुन का तैयार किया है, उसे अपने तिल वाले एरिया में लगा लेना है। क्योंकि मेरे चेहरे में कोई तिल मुहासे नहीं है और चेहरा एकदम साफ है और मेरा चेहरा काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी है, क्योंकि लहसुन एक ऐसी चीज़ होती है जो जैसे कि तिल मुहासे हो तो उनको पूरा जला देती है। तो आप लोग देख सकते हैं जब मैं लगा रही थी मुझे काफ़ी ज़्यादा जलन हो रही थी, दर्द हो रहा था, क्योंकि मेरे चेहरे में कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है कि जिस पे मैं लगा सकी, मतलब आपको दिखाने के लिए मैं लगा रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं मुझे बहुत ही दर्द हो रहा था, लेकिन फिर भी मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई। तो जिस एरिया में मैं लगा रही हूँ इस एरिया में आप लोग मेरा चेहरा देख सकते हैं। पूरे रात भर आप लोगों को लगा के रखना है, मॉर्निंग में ही अपने चेहरे को साफ़ करना है पानी से। आप लोग देख सकते हैं जिस एरिया में मैं मैंने लगा रखा था लहसुन के जूस को, उस एरिया में पूरा लाल पड़ गया है क्योंकि वो जला देता है। अगर आप लोग तिल वाले एरिया में लगाएं तो आप लोग खुद ही सोच सकते हैं एकदम से आपके तिल रिमूव हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे। एक टाइम बाद ऐसा होगा कि बिल्कुल ही नज़र नहीं आएंगे आपके चेहरे में। दूसरी चीज़ क्या है, दूसरा घरेलू उपाय मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ। बहुत ही आसान तरीका है। आप लोगों को एक बनाना लेना है, उसके छिलकों को निकाल लेना है। निकालने के बाद क्या करना है, ये काम भी आपको रात में ही करना है और चेहरा एकदम साफ होना चाहिए, इस बात का आप लोगों को ध्यान देना है। चेहरा एकदम साफ होना चाहिए, चेहरे में बिल्कुल भी कोई क्रीम या कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आ, बनाने का जो छिलका रहता है केले का, उसको कट करके इस तरीके से अपने तिल और काले दाग धब्बे या ब्राउन तिल हो, चेहरे में कुछ भी काले तिल हो या ब्राउन तिल हो या चेहरा बेदाग पड़ गया हो, दाग काले दाग धब्बे पड़ गए हो, तो उस एरिया में इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से हमें मसाज करते रहना है। ठीक इस तरीके से मसाज करने के बाद कम से कम दो मिनट का मसाज करना है आप लोगों को। बहुत ही कारगर रहता है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है ये बनाने का छिलका। दिखने में एक छोटी सी चीज़ है लेकिन काम इसके बहुत बड़े रहते हैं। बहुत तेज़ी से ये आपके काले तिल, काले दाग धब्बों को रिमूव कर देगा। तो उसके बाद क्या करना है, जो इसके अंदर का छिलके का अंदर पे जो अंदर से जो रहता है सॉरी, उसको निकाल लेना है। आप लोग देख सकते हैं। निकालने के बाद फिर क्या करना है, जिस एरिया में आपके काले तिल हो या काले दाग धब्बे हो गए हैं उस एरिया में इसको लगा लेना है।
लगाने के बाद क्या करना है, क्योंकि ये कुछ टाइम बाद गिर जाएगा तो आपको क्या करना है, कोई भी टेप लेना है जो आपके पास हो, उस टेप को ले लीजिए। टेप को लेने के बाद क्या करना है, इस तरीके से लगाने के बाद इसके बाहर से आप लोग जब टेप लगा देंगे तो ये आपके चेहरे से गिरेगा नहीं, आपके चेहरे पे ही अटके रहेगा। तो क्या करना है, इस तरीके से जितने भी आपको केले के अंदर के छिलके रहते हैं उसको निकाल लेना है। अंदर का जो रहता है वाइट कलर का आप लोग देख रहे होंगे, जैसे कि स्क्रीन में आप लोगों को दिख रहा होगा, जो केले का छिलके का अंदर का जो वाइट वाला पार्ट रहता है उसे निकाल के चेहरे में लगा लेना है। उस एरिया में लगाना है जिस एरिया में आपके तिल, काले तिल या ब्राउन तिल या आ, काले दाग धब्बे हो। उसके बाद टेप को इस तरीके से लेना है और इस तरीके से चिपका देना है। आप लोग देख सकते हैं। चिपकाने के बाद हमें क्या करना है, जितने भी आपके तिल हैं चेहरे में सब जगह पे ऐसे ही आप लोगों को लगा लेना है, जिसके मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। सब जगह पे ऐसे ही लगा लीजिए। लगाने के बाद आप लोगों को करना क्या है, पूरी रात भर को इसे छोड़ देना है, अप्लाई करके छोड़ देना है। आपके नोज में है या आपके होंठ में या आपके माथे में या आपके चेहरे में, जहाँ पर भी काले तिल हैं या काले धब्बे पड़ गए हैं तो उस एरिया में इस तरीके से आप लगा लीजिए और उसके बाद सो जाइए। मॉर्निंग में उठने के बाद क्या करना है, इस तरीके से निकाल लीजिए और चेहरे को साफ कर लीजिए। अगर चेहरे में जलन हो रही हो या कुछ ऐसा आप लोगों को लग रहा है, दर्द हो रहा है, तो फ्रिज से एकदम ठंडा दूध चेहरे से चेहरे में लगा के हल्के हल्के हाथों से मसाज करके दो मिनट के लिए छोड़ दें। उसके बाद ठंडे पानी से चेहरे को साफ कर लें। इस उपाय को करने के बाद दो हफ्ते के अंदर अंदर आपके काले तिल, ब्राउन तिल सब कुछ रिमूव हो जाएंगे। और सनलाइट में, धूप में आप लोग कम निकलें, अगर निकलें तो आप लोग अच्छे से अपने आप को कवर करके ही निकलें और अच्छी सी सनस्क्रीन लगा के ही धूप में निकलें। तो आप लोग इस उपाय को तीसरे दिन या हफ्ते में एक बार भी इस्तेमाल करेंगे ना, कुछ ही दिन में आपका चेहरा एकदम बेदाग और सुंदर नजर आएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.